क्या आपको भी halwai jaisa shakkarpara Ghar pe बना के खाना है? तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना। इस वीडियो में हम बताएंगे halwai jaisa shakkarpara कैसे बनाते हैं, बिल्कुल कम चीज़ों में बनाएंगे। तो चलिए हमारा recipe स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पर एक कटोरी जितना मैदा ले लिया है। मैदा को हम पहले छान लेंगे अच्छी तरीके से। कभी भी आप कुछ भी बनाते हो तो मैदा आटा सब कुछ छान के लेना है। यहाँ पर मैंने चुटकी भर नमक ऐड कर दिया है। अभी इसे हम अच्छी तरीके से मिला लेंगे। अगर आपको भी घर पे shakkarpara खाने का मन है तो इस recipe को ज़रूर ट्राई करना। मैंने यहाँ पर लगभग तीन से चार चम्मच ऑयल ऐड कर दिया है और यहाँ पर मैंने आटे को मिक्स कर लेना है मैदा को। बिल्कुल इस तरीके से आप देख सकते हैं मेरा मैदा किस तरीके से बन गया है। अभी इसे हम हल्का हल्का पानी छिड़क के एक डो बना लेंगे मैदा का। इस तरीके से अगर आप आटा मैदा छानते हैं तो आप जो भी बनाएंगे आपका बिल्कुल सॉफ्ट ही बनेगा, टेस्टी बनेगा। अभी इसे हम पाँच से दस मिनट तक वैसे ही छोड़ देना है। अब देख सकते हैं कितना सॉफ्ट हो चुका है। अभी इस, इसको मैंने दो हिस्सों में कर लिया है। हम shakkarpara बना रहे हैं इसलिए इसे हम थोड़ा मोटा मोटा बेलेंगे। अगर आप चाहते हैं तो इसे आप ऑयल से भी बेल सकते हैं। देख सकते हैं मैंने यहाँ पर थोड़ा मैदा को मोटा ही बेला है। अभी इसे हम छुरी चाकू किसी की भी सहायता से हम इसे काट लेंगे। आप इसे किसी भी शेप में बना सकते हैं। देख सकते हैं shakkarpara का शेप कैसा रहता है। तो मैंने इसे ऐसा ही शेप में काट लिया है। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना फ्रेंड्स। देख सकते हैं बिल्कुल एक के ऊपर एक नहीं चिपका है और कितना परफेक्ट बनके हमारा shakkarpara तैयार हो चुका है। मैंने यहाँ पर ठीक उसी तरीके से दूसरी बार भी मैदा को बेल के shakkarpara के शेप में काट लिया है। यहाँ पर मैंने एक कटोरी में सारे निकाल लिया है। अभी यहाँ पर मैंने कढ़ाई को गर्म होने रख दिया है। एक एक करके हम थोड़ा डीप फ्राई करेंगे।
सारा हम इसे फ्राई कर लेंगे। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना दोस्तों। अभी इसे मैंने यहाँ पर सारे कुछ इस तरीके से फ्राई कर लिया है। थोड़ा डीप फ्राई करेंगे, हल्का सा कलर आने देंगे, फिर हम इसे निकालेंगे। आप देख सकते हैं इसी तरीके से मैंने यहाँ पर सारे shakkarpare को फ्राई कर लिया है और निकाल लिया है। अभी यहाँ पर मेरा मेन प्रोसेस बाकी है, तो एंड तक ज़रूर देखना। मैंने यहाँ पर एक कटोरी जितना शक्कर ले लिया है और आधा कटोरी जितना पानी ऐड कर दिया है इसमें। देख सकते हैं मैंने यहाँ पर कुछ इस तरीके से मिक्स कर लिया है shakkarpare को। बिल्कुल इसी तरीके से बनाना, आपका shakkarpara एकदम परफेक्ट बनके तैयार हो जाएगा। तो मेरी वीडियो कैसी लगे कमेंट में ज़रूर बताना और मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो फॉलो कर देना, यूट्यूब से देख रहे हो तो सब्सक्राइब कर देना। Thank you, bye bye friends, मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में। तब तक के लिए आप shakkarpara एंजॉय कीजिए। बाय।